नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित धातुओं में कौन सी एक धातु अमलगम नहीं बनाती। ठीक है, तो ऑप्शन ए जस्ता, ऑप्शन बी तांबा, ऑप्शन सी मैग्नीशियम और ऑप्शन डी लोहा। तो इसका जो सही आंसर है वह है लोहा। ठीक है, तो लोहा जो है वह अमलगम नहीं बनाती है। जो लोहा धातु होती है वह अमलगम नहीं बनाती है। अमलगम होता है कि जब कोई धातु पारे के साथ मिल जाती है तो वह कहला उसका अमलगम कहलाता है। ठीक है, तो जो लोहा होता है यह पारे के साथ नहीं मिलता है, इसलिए जो लोहा है वह अमलगम नहीं बनाता है। आगे बढ़ेंगे कि टांका निम्न में से किसकी मिश्र धातु है। ठीक है, टांका हमें बताना है कि किसकी मिश्र धातु है। ऑप्शन ए टिन तथा शीशे की, ऑप्शन बी टिन तथा तांबे की, ऑप्शन सी टिन तांबे तथा जस्ते की और ऑप्शन डी टिन सीसा तथा जस्ते की। तो इसका जो सही आंसर है वह है टिन तथा शीशे की। ठीक है, तो जो टांका है वह टिन तथा शीशे की मिश्र धातु है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा तांबे के मिश्र धातुओं का है। ठीक है, हमें बताना है कि तांबे की मिश्र धातुओं का कौन सा जोड़ा है। ऑप्शन ए पीतल एवं नाइक्रोम, ऑप्शन बी कांसा एवं नाइक्रोम, ऑप्शन सी पीतल एवं कांसा और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है पीतल एवं कांसा। ठीक है, तो तांबे की जो मिश्र धातुएं हैं वह पीतल और कांसा है। आगे बढ़ेंगे कि जो तांबा होता है यह मुक्त तथा संयुक्त दोनों अवस्थाओं में प्राप्त किया जाता है। ठीक है, जब यह संयुक्त अवस्था में होता है तो यह अयस्कों के रूप में पाया जाता है और इसका प्रयोग विभिन्न प्रकार की मिश्र धातुओं के निर्माण में होता है और पीतल और कांसा इसकी मिश्र धातुएं हैं। आगे बढ़ेंगे कि कांसा निम्न में से किसकी मिश्र धातु है। ठीक है, हमें बताना है कि कांसा किसकी मिश्र धातु है। ऑप्शन ए तांबा एवं टिन का, ऑप्शन बी तांबा एवं चांदी का, ऑप्शन सी तांबा एवं जस्ता का और ऑप्शन डी तांबा एवं सीसा का। तो इसका जो सही आंसर है वह है तांबा एवं टिन का। ठीक है, तो जो कांसा होता है वह तांबा और टिन का मिश्र धातु है। आगे बात करेंगे कि निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है। ठीक है, हमें ये बताना है कि जो पीतल है इसका रंग फीका पड़ जाता है तो किसकी उपस्थिति के कारण यह होता है। Option A oxygen, option B hydrogen sulphide, option C carbon dioxide और ऑप्शन डी नाइट्रोजन।
तो इसका जो सही आंसर है वह है हाइड्रोजन सल्फाइड। ठीक है, तो हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण जो पीतल है इसका रंग क्या होता है, फीका पड़ जाता है। आगे बढ़ेंगे कि ताम्र संदूषण से बचने के लिए पीतल के बर्तनों पर सामान्यतः किस धातु की परत चढ़ाई जाती है। ठीक है, ताम्र संदूषण से अगर बचाना है तो हमें पीतल पर किस धातु की परत चढ़ानी पड़ती है। ऑप्शन ए रांगे की यानी टिन की, ऑप्शन बी जस्ते की, ऑप्शन सी एल्यूमिनियम की और ऑप्शन डी सीसे की। तो इसका जो सही आंसर है वह है रांगे की यानी टिन की। ठीक है, तो अगर हमें ताम्र संदूषण से बचना है तो जो पीतल के बर्तन हैं उस पर हमें रांगे की यानी टिन की परत चढ़ानी पड़ेगी। आगे बढ़ेंगे कि ताम्र संदूषण से बचने के लिए पीतल के बर्तनों पर रांगे या टिन की परत चढ़ाई जाती है। टिन जो है एक नरम व चांदी जैसा सफेद धातु है और टिन का रासायनिक संकेत होता है एस एन तथा परमाणु क्रमांक है इसका पचास। आगे बढ़ेंगे कि मिश्र धातु में किस पदार्थ के संयोग से निष्कलंक इस्पात यानी कि स्टेनलेस, स्टेनलेस स्टील आचुंबकीय हो जाता है। ठीक है, ये हमें बताना है कि किस पदार्थ के संयोग से जो स्टेनलेस स्टील है यह आचुंबकीय हो जाता है यानी चुंबक से नहीं चुंबकता है। Option A carbon, option B chromium, option C nickel और ऑप्शन डी मोलिब्डेनम। तो इसका जो सही आंसर है वह है निकिल। ठीक है, तो निकिल का इसमें जब संयोग हो जाता है तो जो स्टेनलेस स्टील है यह कैसा हो जाता है, यह आचुंबकीय हो जाता है। आगे बढ़ेंगे कि स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए उसमें किसकी मात्रा बढ़ाई जाती है। ठीक है, तो स्टील की जो कठोरता है अगर इसको हमें बढ़ाना है तो इसमें किसकी मात्रा बढ़ानी पड़ेगी। ऑप्शन ए कार्बन की मात्रा, ऑप्शन बी मैग्नीज की मात्रा, ऑप्शन सी सिलिकॉन की मात्रा और ऑप्शन डी क्रोमियम की मात्रा। तो इसका जो सही आंसर है वह है कार्बन की मात्रा। ठीक है, तो इस्पात के साथ उचित मात्रा में मिश्रण मिलाकर उसे आवश्यक कठोरता, तन्यता और सुघट्टता प्रदान की जाती है। ठीक है, तो इस्पात के साथ अगर हम किसी मिश्रण को मिला दें तो उससे उसकी कठोरता, तन्यता और सुघट्टता उसको मिल जाएगी। और लोहे में जितना अधिक कार्बन मिलाते हैं इस्पात उतना ही अधिक कठोर बनता जाता है और कठोरता बढ़ने के साथ उसकी भंगुरता भी बढ़ती जाती है। आगे बढ़ेंगे कि जंग रहित लोहा बनाने में प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु क्या है। ठीक है, अगर हमें जंग रहित लोहा बनाना है तो इसमें के कौन सी धातु प्रयुक्त होती है यह हमें बताना है। ऑप्शन ए है एल्यूमिनियम, ऑप्शन बी है कार्बन, ऑप्शन सी है क्रोमियम और ऑप्शन डी है टिन। तो इसका जो सही आंसर है वह है क्रोमियम। अगर हमें जंग रहित लोहा बनाना है तो उसमें हमें क्रोमियम को मिलाना पड़ेगा। आगे बढ़ेंगे कि जंग रहित लोहा बनाने के लिए क्रोमियम को लोहे में मिश्रित किया जाता है, जिससे एक मिश्र धातु स्टेनलेस स्टील बनती है जो कि जंग रहित होती है। आगे बढ़ेंगे कि जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है। ठीक है, जब लोहे पर जंग लगता है तो उसके भार में क्या परिवर्तन होता है यह हमें बताना है। ऑप्शन ए बढ़ता है, ऑप्शन बी घटता है, ऑप्शन सी वही रहता है और ऑप्शन डी अनिश्चित। तो इसका जो सही आंसर है वह है बढ़ता है। ठीक है, तो जब लोहे पर जंग लगता है तो लोहे का भार कैसा होता है, बढ़ता है। तो जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ता है क्योंकि लोहे में जंग उस समय लगता है जब आर्द्रता की उपस्थिति में लोहा ऑक्सीजन से रासायनिक अभिक्रिया करके लोहे ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, तो जो लोहा है वह ऑक्सीजन से क्रिया करेगा और लोहे ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाएगा। तो इस अभिक्रिया के दौरान लोहे के साथ ऑक्सीजन की मात्रा भी जुड़ जाती है, अतः लोहे का भार बढ़ जाता है और इस दौरान लोहे का भार उतना ही बढ़ता है जितनी की ऑक्सीजन वह ग्रहण करता है। ठीक है, तो उतना ही भार बढ़ेगा जितनी उसने ऑक्सीजन को लिया है। Thank you दोस्तों, इस प्रकार के वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।